नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, हम पढ़ रहे थे class 9th का सिविक्स का फिफ्थ चैप्टर, जो कि है लोकतांत्रिक अधिकार यानी डेमोक्रेटिक्स राइट। उसमें हम पढ़े थे fundamental rights यानी मौलिक अधिकार। हमने पहला पढ़ा समानता का अधिकार, दूसरा पढ़ा स्वतंत्रता का अधिकार। अब हम पढ़ेंगे शोषण के खिलाफ अधिकार। यह अधिकार है आर्टिकल 23 से 24 यानी अनुच्छेद 23 से 24। यह अधिकार इसलिए है कि कोई भी बड़ा व्यक्ति किसी गरीब तबके के व्यक्ति का शोषण ना करे। इसमें पहला पॉइंट है, कोई भी व्यक्ति किसी, किसी दूसरे व्यक्ति का व्यापार ना करे, मतलब कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति का व्यापार नहीं कर सकता। दूसरा पॉइंट, किसी भी व्यक्ति से बेगारी ना कराई जाए, मतलब बेगारी बिना पैसे रुपए दिए किसी व्यक्ति को लंबे समय तक कार्य पर रखना। और तीसरा पॉइंट है, चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को कारखाना, फैक्ट्री आदि जगह पर कार्य ना दिया जाए, मतलब इन्हें कार्य नहीं दिया जाना चाहिए। अब इसके बाद वाला है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो है आर्टिकल 25 से 28 यानी अनुच्छेद 25 से 28। दा-, इसमें एक शब्द है धर्मनिरपेक्ष, यानी देश का कोई धर्म नहीं होना या सभी धर्म समान, जैसे हमारा देश भारत, तो इसमें है भारत के नागरिक किसी भी धर्म को अपना सकते हैं और छोड़ सकते हैं। कोई व्यक्ति उन्हें किसी धर्म को अपनाने छोड़ने पर दबाव नहीं डाल सकता। हर किसी को अपना धर्म मानने, उस पर आचरण करने और उसका प्रचार करने का अधिकार है। हर व्यक्ति अपना धर्म को मान सकता है, उसका आचरण कर सकता है और उसका प्रचार कर सकता है। वो किसी भी धर्म को अपना सकता है और छोड़ सकता है, उसे कोई दबाव नहीं। अब हम पढ़ते हैं अगला अधिकार, जो है सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार। यह आर्टिकल 29 से 30, अनुच्छेद 29 से 30। हमारे देश में जो लोग अल्पसंख्यक हैं उनकी भाषा, धर्म, संस्कृति, शिक्षा की सुरक्षा के लिए यह अधिकार है। समाज का कोई भी वर्ग जिसकी अलग भाषा, संस्कृति वर्ग को सुरक्षा रखा जाएगा, मतलब कोई भी वर्ग हो, उसकी संस्कृति अलग है या भाषा अलग है, उसे सुरक्षा रखा जाएगा, मतलब सुरक्षित रखा जाएगा। जो भी अल्पसंख्यक है वो अपनी इच्छा से सांस्कृतिक सा-, सांस्कृतिक स्थान खोल सकते हैं, सरकार उनकी मदद करेगी, इसमें सरकार उनकी मदद करेगी। तो जो लोग अल्पसंख्यक है, जो कम संख्या के लोग हैं, उनके लिए यह अधिकार है। अब इसके बाद आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। यह सबसे अंतिम अधिकार है और सबसे मेन अधिकार है, इसको पढ़ते हैं। ये है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो है आर्टिकल 32 से 35, अनुच्छेद 32 से 35। तो इसमें पढ़ते हैं, किसी व्यक्ति, सरकार, प्राइवेट संस्थान के द्वारा हमारे अधिकार छीने जाते हैं तो हम हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में इस अधिकार के तहत जा सकते हैं। मतलब किसी भी प्राइवेट संस्था या कोई भी वो है, मतलब संस्था है या सरकार है, उसके द्वारा हमारे अधिकारों को छीना जाता है। मतलब जितने अधिकार इससे पहले हमने पढ़े उनको छीना जाता है, तो हम इस अधिकार के तहत हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। तो इस अधिकार को संविधान की आत्मा भी कहते हैं, इस अधिकार को संविधान की आत्मा भी कहते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।